गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो आज हम करने वाले हैं B.Ed 2ndYear का, के बुक का टॉपिक जो है समावेशी विद्यालय का सृजन, और इस बुक का यूनिट फर्स्ट विशिष्टता का संप्रत्यय तथा विशिष्ट आवश्यकताएँ वाले बच्चे। इसका आज का क्वेश्चन है कि विशिष्ट बालकों की विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। कैसे पहचानोगे आपके जो है विशिष्ट बालक कौन से हैं? ठीक, पहले हम इतना विशिष्ट बालक जो स्पेशलाइज्ड बच्चे होते हैं उनके बारे में इतना नहीं सोचते थे। जो जो सब जो बच्चे ठीक होते थे ब्रेन उसी के बारे में सोचते थे। ठीक, तो हम इस टॉपिक में करेंगे मानव सभ्यता के विकास के साथ साथ हमने प्रत्येक क्षेत्र में उन्नति की है। शिक्षा का क्षेत्र भी इससे अछूता नहीं रहा है। कुछ समय पूर्व तक हम किसी भी प्रकार से असमर्थ बालकों की शिक्षा पर ध्यान नहीं देते थे, लेकिन मनोविज्ञान ने शिक्षा के क्षेत्र को एक नई राह दी है। तो पहले भी जो है मानव सभ्यता जो है आज हर क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है, तो शिक्षा का क्षेत्र भी आगे बढ़ रहा है। पहले शिक्षा बस सीधे बालकों को जो स्वस्थ होते थे मानसिक और शारीरिक रूप से उनको शिक्षा दी जाती थी, और जो असमर्थ बच्चे थे उन पर इतना ध्यान नहीं दिया जाता था। लेकिन अब जो मनोविज्ञान ने इसमें शिक्षा में एक नई राह दी है। ठीक, आज सभी प्रकार के बच्चों को, चाहे वे शारीरिक विकलांग हो या फिजिकली, जैसे बोलते हैं फिजिकली हैंडीकैप, और अधिगम असमर्थ यानी कि लर्निंग डिसेबल, और या भावनात्मक रूप से ग्रस्त यानी कि इमोशनली डिस्टर्ब है, को शिक्षा ग्रहण करने का समान अधिकार है। नई शिक्षा नीति जो हमारी चली 1986 में, इस प्रकार के बालकों को शिक्षा पर विशेष ध्यान दिया गया है ताकि बिना किसी भेदभाव के वे भी अपने सामर्थ्य के अनुसार शिक्षा ग्रहण कर सकें। फिर क्वेश्चन आपको आता है, पहले आप कोई सा भी क्वेश्चन लिखते हो तो उसके बारे में पहले थोड़ा सा भूमिका लिखना पड़ता है, ठीक, और फिर उसके बाद परिभाषा, उस वर्ड की विशिष्ट बालकों की परिभाषा क्या होती है। प्रत्येक विद्यालय में सभी प्रकार के बालक समान नहीं होते हैं, कुछ ऐसे बालक भी होते हैं जिनकी अपनी कुछ विशेषताएं होती हैं। वे विशेषताएं शारीरिक, बौद्धिक, शारीरिक, बौद्धिक, संवेगात्मक तथा सामाजिक हो सकती हैं। इस प्रकार जो बालक सामान्य बालकों से अलग विशेषताएं रखते हैं उन्हें विशिष्ट बालक यानी कि exceptional children कहा जाता है। फिर आप किसी भी जो विद्वान है पहले के, उनकी किसी भी ग्रेट सेइंग आप किसी की भी कह सकते हो। तो जैसे मैंने हेक का लिखा है, हेक ने लिखा है कि विशिष्ट बालक वे होते हैं जो किसी एक या अनेक गुणों की दृष्टि से सामान्य बालकों से पर्याप्त मात्रा में भिन्न होते हैं। ऐसे बालकों की शिक्षा के लिए विशेष प्रबंध करना पड़ता है। ठीक है, तो ये हो गई इसकी डेफिनेशन। उसके बाद है विशेष आवश्यकताओं वाले बालकों या विद्यार्थियों के प्रकार। कितने अभी जो विशिष्ट बच्चे होते हैं उसमें भी अलग-अलग तरीके के होते हैं। कोई मानसिक रूप से पिछड़े होते हैं, कोई प्रतिभाशाली बच्चे होते हैं, ठीक है, जिसे गिफ्टेड चाइल्ड बोलते हैं, पिछड़े हुए बच्चे होते हैं, समस्यात्मक बच्चे होते हैं, बाल अपराधी बच्चे होते हैं, सृजनशील बच्चे होते हैं, ठीक, उसके बाद चलो हम इनको डिटेल में पढ़ते हैं। आप इनकी पहचान कैसे करोगे, विशिष्ट बालकों की पहचान। पहला देखो, मानसिक रूप से पिछड़े बच्चों की पहचान। मानसिक रूप से पिछड़े हुए होते हैं जो सामान्य व्यक्ति की भांति विकसित नहीं होते हैं। इनमें मौलिकता का अभाव होता है। ये धीमी गति से सीखते हैं और जल्द ही भुला देते हैं। इनकी रुचियाँ भी बहुत सीमित होती हैं और थोड़ी होती हैं। तो ऐसे बच्चों को मानसिक रूप से पिछड़े बच्चों की कहा जाता है। उसके बाद सामान्य रूप से पिछड़े बालक जो नॉर्मल पिछड़े जो होते हैं, ये अपनी अमूर्त चिंतन यानी कि वैल्यू जो है बेस चिंतन और प्रतीकों का प्रयोग करने में असमर्थ होते हैं। बुद्धि परिणामों की सहायता से इन्हें पहचाना जा सकता है। जैसे हम कोई भी उनका टेस्ट लेते हैं तो उसमें उनके मार्क्स देखकर, उनके बिहेवियर देखकर हम उनके पहचान सकते हैं कि कैसा बच्चा है ये। तो इन बच्चों का निष्पादन यानी कि अचीवमेंट सामान्य बच्चों से कम होता है। फिर थर्ड आते हैं प्रतिभाशाली बच्चे। क्लास में हर तरह के बच्चे होते हैं, कुछ मानसिक रूप से पीछे होते हैं, कुछ बहुत आगे होते हैं, कुछ सामान्य होते हैं। तो प्रतिभाशाली बच्चे जो सामान्य बच्चों से जल्दी सीख जाते हैं और अधिक कुशलतापूर्वक कार्य कर सकते हैं, ऐसे बच्चे होते हैं, ठीक है। और इनका जो ध्यान होता है, इनका ध्यान विस्तार अधिक होता है, ये काफ़ी कुछ सोच सकते हैं नॉर्मल जितना होना चाहिए। इनकी स्मरण और निर्णय शक्ति भी काफ़ी तेज होती है। फिर आते हैं सृजनशील बालक यानी क्रिएटिविटी जो बच्चे होते हैं, तो इनके कार्यों में नवीनता पाई जाती है, नई नई वस्तुएँ बनाते हैं, खोजते हैं, पुरानी वस्तुओं को नए बनाते हैं। इनमें अहम की भावना अधिक होती है, आत्मविश्वासी होता है इसमें। समस्यात्मक बच्चे, ये उन बच्चों की विशेषता है जो सामान्य से कम बुद्धि के साथ, इनमें कम बुद्धि तो होती है पर ये बच्चे शरारती और झगड़ालू भी होते हैं, अनुशासनहीन होते हैं, क्रोधी स्वभाव के होते हैं, हठीले, ईर्ष्यालु, कक्षा से भाग जाने वाले तथा अवज्ञाकारी होते हैं। समाज, घर तथा स्कूल में ये बच्चे अपने आप को समायोजित नहीं कर पाते। अपराधी बच्चों की पहचान, ऐसे बच्चे समाज के नियमों तथा आदर्शों की अवहेलना करते हैं। ऐसे बच्चों के व्यवहार पर अधिकतर वातावरण का प्रभाव होता है, अपराधी वाले बच्चे जो होते हैं। तो ये हो गए छः, ठीक है। इन बच्चों की अहम, अहम भावना कम होती है, इनमें अपराध करने की प्रवृत्ति वंशानुगत पाई जाती है। तो ये तो मेन पांच आप लिख सकते हो, वैसे पांच ही लिखते हैं, लेकिन दो पॉइंट आप एक्स्ट्रा डाल सकते हो। ये भी कि और भी कई तरह के बच्चे जो हैं विशिष्ट बालक में आते हैं, जैसे संवेगिक रूप से परेशान बालक, ऐसे बालक जो परिवार के सदस्य, संगी साथी या अध्यापक के पक्षपात बिहेवियर से हतोत्साहित करने वाले व्यवहार के कारण सांवेगिक रूप से विचलित हो जाते हैं और अपने आप को समर्थ नहीं बना पाते और सामना नहीं कर पाते। आठवां असमायोजित बालक जो समाज के साथ चल नहीं पाते हैं, ऐसे बालक की जो असमानता और समस्याओं के कारण समाज, परिवार, साथियों में अपना समायोजन नहीं कर पाते, एडजस्ट नहीं कर पाते हैं। फलस्वरूप या तो एकांकी जीवन व्यतीत करते हैं, ठीक है, और या फिर ये उग्र प्रवृत्ति के बालक बन जाते हैं। तो ये आपका फर्स्ट यूनिट जो है, फर्स्ट यूनिट का फर्स्ट क्वेश्चन जो है कंप्लीट हुआ है कि विशिष्ट बालकों की पहचान आप कैसे करोगे, क्या क्या विशिष्ट बालक होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। ओके।